ओम विश्वानी देव सवितर दुरितानी परासुव यद्वध्रम तन्न आसुव हे सगल जगत का उत्पत्ति करता समग्राई शरीव शुद्ध सरोप समसुखों का दाता परमेश्वर आप क्रिपा करके हमारे अंदर से संपून, दुर्गून, दुर्वेसन और दुखों को दूर कर देजिए जो कल्यान कारक, गुन, कर्म, सौभाब और पदात है वे सब हमको प्राप्त कराईए परमात्मा आपकी असीवन गंपा है, कि आपने मानव योनी में हमें भेजा है, हमारे कीवे कर्मों के अमसार मानव योनी एक ऐसी योनी है परमात्मा जिसको आपने उत्करिश प्राणी कहा, उत्करिश प्राणी बताया, उत्करिश प्राणी कहलाने की उपादी आपने मुनुश मात्र को दिया है मुनुश अफजरूल मखलुकात इस बेना पर हो पाया इस आधार पर हो पाया कि मुनुश को आपने अकल सरी मता फरमाया है विवेक और बुद्धी से मानो को आपने नमादा है पर ये मानो अगर सही अर्थों में उसे वीवेक और गुद्धी पर अमल न करे मानो मानो कह लाने का हक भर नहीं बनता आपके असीमल गमपा है कि आज इसे मानो जिसको आपने अफजल मखलुकात कहा है उसने अपने किये कर्मों के उसार मानोता को भी संसार कर दिया है मानवता को भी शर्म सार करते हुए एक दूसरे के खोन के प्यासे बने हुए है मानवता पर गतल करते हुए मानवता का गतल करते हुए मानव नाम कहलाने में भी परमात्मा आज लज्जा आ रही है कि मानव के क्रिया कलाव कर्तूत ऐसे है कि आज एक दूसरी के खून के प्यासे बने हुए है ये सम्मान होता पर कुछ हरागात हो रहा है विशेश कर आज भारत वर्ष के अंदर में जो ये भुन्चाल आया हुआ है रोंगिया मुसल्मानों को ले करके इसमें राजनीती हो रही है सभी लोग मिलकर के राजनीती कर रहे है रोंगिया मुसल्मानों को इस भारत में शरन दिया जाए ये मुसल्मानों के साजिश है मुसल्मान लोग इस देश को इसलामिक राष्ट बनाना चाहते है जिसका जीते जाकता प्रमान ये है कि इस्लामिक राष्ट इस देश को भारत वर्ष को बनाना चाते हैं जब कि इस देश का नाम आरिय वर्थ था है और आरिय वर्थ ही रहेगा जब भी इस आरिय वर्थ को इस्लामिक राष्ट बनाने का परिकल बना कीम और कैसा है जलादुनिया के लोग इस पर चिंतरों विचार करें और सही को धरन करें गलत को त्याग दें आज बिश्चो के आंगन में सबसे ज़ादा देश जो है वो मुसल्मानों के पास है लेकिन भारतिय मुसल्मान उन मुसलिम देश में इन रोहंगिया मुसल्मानों को रहने के लिए प्रार्थना नहीं कर रहे हैं या उन से विंती नहीं कर रहे हैं यहां तक कि पाकिस्तान में भी इन रोहंगिया को रोहंगिया मुसल्मानों का विरोध हो रहा है जो कट्टरबादी आतबादी कट्टरपंथी है हाफिस साइत के पार्टी के लोग, हाफिस साइत उसको समर्थन कर रहे हैं, बाकी पाकिस्तान के लोग भी विरूद कर रहे हैं जब इस्लामिक कंट्री इन रोहिंग्या मुसल्मानों का बिरोध करे तो भारत के हिंदू कहलाने वाले इन रोहिंग्या मुसल्मानों को क्यों रहने देंगे भारत में जरा इन भारत में रहने वाले मुसल्मानों से पूछा जाए इन असद दिर उबैसी से पूछा जाए और दारुलूम देवन के उलमाओं से पूछा जाए या जितने भी मदरसा हैं जहां पर दारुल इफता हैं जहां पर उलमाओ दिन बैठ करके फत्वा देती हैं उन लोगों से पूछिए कि क्यों इस भरत में रोहिंग्या मुसलमानों को शरन देना चाहिए इसने मुसलमानों के देश हैं किसी और देश में शरन के लिए आप लोग उन देश वासियों से या उन देश के संचारन करताओं से विंती क्यों नहीं कर रहें क्या इसी भारत वर्ष को अपना खाला का घर माल लिया है या नानी का घर माल लिया है कि जो भी आए किसी भारत वर्ष में ही रहे आईए जरा हम चिंतन करें विचार करें और सचाई के रास्ते पर चलें सच क्या है उसको जानने का प्रियास करें मुसल्मानों से विरोध नहीं है मुसल्मान उनको कहा जाता है जो इसलाम को फॉलो करते हैं जो कुरान को मानते हैं अल्लह पर बिश्वास करते हैं यद भी बिश्वास तो हम लोग भी अल्लह पर करते हैं लेकिन इसलाम के दृष्ष्टी से या इसलाम के दिरिष्टे में हम लोग जतना भी अलाव पर इश्वर पर बिश्वास किमना करें लेकिन हम इमांदार नहीं कहलाएंगे और इमांदार के बल्ग ओ है उन्हें इमांदार कहा गया है एमान मुफसिल और एमान मुजमिल के अंदर में यही बताया गए है आमनतु बिल्लाही वमलाइकती ही वकुतु भी वरुसुली ही वल्यूमिल आखिर वल्कद्र खेर ही वशर ही मिन ल्लाही तालव बास वादल मौत यह एमान का दायरा है बिल्कुल प्रातेवी के स्टेज की बाते में करना हूँ मुसल्मान वही होता है मुसल्मान वही कहलाता है मुसल्मान वही बनता है जो इन बातों पर बिश्वास करता है आकिदा रखता है यकीन रखता है इसमें बाते क्या हैं कि एमान लाता हूं मैं आ यकिन रखता हूँ, चार रसूलों पर भी यकिन रखता हूँ, दाओद, मुसा, इसा और मुहम्मद, और आखिरत के दिन को भी मैं मानता हूँ, गयामत के दिन को भी मानता हूँ, मरने के बाद वाली सिंद्गी में जन्नत में और जहन्न में जाना है, ये जो मानते हैं, बिश कैसा हो गया है कि अल्ला को मानना इश्वर को हम लोग भी मानते हैं हमारी यहां पर एक इश्वरबाद की बातें बेद में भरे पड़े हैं लेकिन कुछ नादान लोगों को पता ही नहीं है यूँ बेद पर भी आक्षे करना चाहते हैं यह वो यह कहते हैं कि सबसे पहले यह हिंदू भी मुसल्मान थे जैसे एक स्वामी लक्षमी शंकरानन जैसा मुर्ख वेक्ती कह रहा है इस बात को इसका जवाब मैं पहले ही दे रखा हूँ अभी कल मैं देख रहा थे एक वीडियो के उसरो मुर्खानन ने कहा कि यह हिंदू कहलाने वाले सभी मुसल्मान हैं इन अकल की दुश्मन ने वेद का हवाला दिया कि वेद में इश्वर की पूजा करने में कहीं पर भी उब्देश नहीं है क्या गिनी वायू आदी तो रंगिरा को मानो कपील करनात पतंजल गोतर जमिनी बियास आदी रिशियों को मानो देरन को मानो भीवेकरन को मानो ये इसको मानो उसको मानो नहीं एक इश्वर के साथ किसी और के साजी नहीं है अब इसलाम के मानने वारे लोग उसी इसलाम मुसल्मान कहते हैं जो इन बातों पर आकिदा रखते हैं मानता रखते हैं वो मुसल्मान है अब देखिए उनकी मानता ये है कि सड़क घेर करके नमास पढ़ना है देख नहीं नहीं है केबल इतना है नहीं है केबल सड़क घेर करके नमास पढ़ना ही नहीं है जितना भी भारत बिरोधिकारी है वो सब मुसल्मानों के द्वारा हो रहा है होता आया है इस भारत बर्ष के अदर में जो मुसल्मान इस भारत बर्ष में रह रहे हैं जो भारत माता की जै कहने में जिनको आपती है, भारत माता की जै बोलने में जिनको आपती है, जिनको असुधा है, तो भारत में रहने के लिए उनका क्या काम है, के बल इतना नहीं, बन ले मातरम नहीं बोलूँगा, असद दो दिनों वैसे नहीं क्या बोला था, मेरे गले मे कोई छूरी चला दे फिर भी मैं बाद नहीं बोलूँगा भारत माता के जय नहीं बोलूँगा जबके बोल भी रहा है भारत माता के जय शब्द पहले है नहीं बोलूँगा शब्द बाद में है भारत माता की जय नहीं बोलूँगा तो अब इनकी संख्या बृद्धी के आदेश नहीं मानते हैं, सुप्रिम कोट के आदेश को नहीं मानते हैं, सुप्रिम कोट के आदेश का अवहेल ना करते हैं, ऐसी भारते में मुसल्मानों का क्या काम है, और विशेश करके इसलाम में भेद क्या है दिखेगा, पुरान में तो अल्ला ने मुसल्मानों से दोस्त तक रखने के लिए मना किया। कुरान में आल्ला ने साफ शब्द में जिकर फर्माया है यह अब तक दस साल तक भारत का उपराष्ट पती रहा उपराष्ट पती रहा है। तक भारत के लिए और शब्द में जिकर फर्माया उपराष्ट पती रहा है। इनके लिए यह बताया है क्योंकि यह सब लोग उन कटरवादी मुस्लिम चरम पंथियों से इननों का संपर को संब्द है। जम्या मार में इन लोगों ने गिन गिन करके आठ सो प्रतिमाओं को बुद प्रतिमाओं को इनोंने तोड़ा था। बहले ही यह लोग वहां से बस्तापित हुए हैं यह फकीर है भीकारी है कह रहे हैं कि खाने की बौट नहीं है और कप्ड़ा नहीं यह तनमे यह तो क्या आतंग बाद करेंगे। आतंग बाद जब यह जम जाएंगे ता आतंग बाद करेंगे और क्या करेंगे। इसलाम की मानता है यह इसलाम को जो फॉलो करते हैं वो इस इसलाम की मानता है। कौरान का कहना है कि जब तक दुन्या में अल्ला का दीन पहलना जावे काफिरों को जहां पाओं ही गतल करेंगे। तुम बीस मुसल्मान जम्हे हो तो दो सौ काफिरों पर भारी पड़ोगे। तुम सौ मुसल्मान हो तो हजार काफिरों पर भारी पड़ोगे। जब अल्ला ताला खुद यह पेड़ना मुसल्मानों को दे और मुसल्मान इसको फॉलो करते हैं और इसके फॉलो करने के उसको नहम कुटुम मांगते हैं ना मान सकते हैं ना मानने की वीदी हमारे यहां पर है परित्रालया साधु नाम विनाशाचा दुषकीताम हमारा यहां उर्देश रिशी मुनियों ने दिया है सादू महात्माओं का जाए दुश्की तेकारियों का नाश ये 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 दुश्की तेकारियों का नाश है इसलामिक काटरीज से क्यूंitas का जा रहा है इसलामिक दिश से क्यूंग नहीं मतंया जा रहा है कि इनको रहने दो. पाके एक एक दिन खाने के लिए दो दू दिन खाने के लिए तीन उर्यीव भीज twist लेकिन हम उनको यहां बसाएंगे तो उनको खिलाएगा कौन या मुसलमान लोग खिलाएगे उन्हें या भारत राष्ट को खिलाना पड़ेगा भारत सरकार को खिलाना पड़ेगा क्या वो अपना पेट रखकर क्या हैं या पेट रखकर के आएंगे जहां बंगला देश में है वो तो इस तरीके से ये घुस पेट किया है पहली बात तो ये शत्रू इसलिए है कि ये घुस पेट ही हैं अनुप्रवेश कारी है ये अनुप्रवेश करने के कारण ही तो पहला दोशी तो ये है इसलिए दोशी को दं बिना अनुमती लिए किसी देश में घुज जाना ये क्यों कौन सहन करेगा एक भारत को छोड़कर क्या और भारत ये मुसल्मान इसी परी जोर दे रहे इसलिए मैं हिंदों को बिशश करके ये बतारा चाहता हूँ कि मुसल्मानों को जानो पहले इसलाम को जानो पहले इसलाम क्या है कुरान क्या है कुरान का हुक्म क्या है अल्ला ने क्या फर्माया मुसल्मान को अल्ला ने ये हुक्म दिया है कि अगर तुम कोई काफिर तुमारा मुस्लिम प्रोस में रहता है और वो इसलामी तौर तरीका सिख लेता है उसको हिदायत दे ये भेदभाव इसलाम का है इसलिए इसलाम में एक दो जगा भेदभाव नहीं है आप जहां कहेंगे वही मैं भेदभाव दिखा दूँगा मेरा बहुत सारा काम किया हुआ है संपूना इंटरनेट जगत में मेरा काम किया हुआ है ये सुरा तौबा के आयत नम्मर 84 में आल्ला ने क्या कहा और ये रसूल इन मुनाफिकों में से जो मर जाएं उनके जनाजे भी में नजाना देखे आल्ला का हुकम क्या है मसल्मानों को अल्ला ने कहा कि मुनाफिक या काफिर तुम्हारे फ़रोस में रहने वाला कोई मर जाए तो उनके जनाजे भी मत जाना किए उनके बच्चों के रोने पीतने से तुम कहीं उस पर ध्याकरने लगो अल्ला ने साथ मना जनाजा ना पड़ना और ना उनके गबर पर जाना उनके गबर पर खड़ा होना इन लोगों ने यकिना खुदा और उसके रसूल के साथ कुफर किया है और बदिकारी की हालात में मर गए हैं यह सूरा तौबा आयत नमर 84 में अल्ला ने जिकर फरमाया है अब इस एक आया से ही पता लगा लेना चाहिए कि इसलाम क्या है किस इसलाम को शर्म देने के लिए बलके मैं तो यह कहूंगा कि यहां पर जो मुसल्मान रह रहे हैं पहले से ही उन्हें भी इस देश को जो अपना को कह रहे हैं उन्हें भी इस देश में रहने का कोई आदिकानी है अब इस सुप्रीम कोट ने तीन तलाग पर जो फैसला सुनाया है उस फैसले का भी नहीं माना उस फैसले को उस फैसले को भी चुनोती दिया है विशेश करके बंगल का इद्रीस नाम का एक टीम सी का मंत्र में रहना उनके लिए क्यों और कैसा संभव होगा सुप्रेम कोट का आदेश ना मानने तो वो भारती क्यों और कैसा होगा के बाल इतना है नहीं देखे सूरत अबा आयत नमर पचासी में अल्ला ताला ने क्या कहा वला तॉजिब अम्वालहुं वावलादहुं इन्नमा यूरीदु ल्लाह आई यूजबहुं बिहा फिद्दुनिया वतर्जुकु अन्फसहुं वहुं काफिरुं और उनके माल और उनकी आवलाद की कसरत तुम्हें ताज्जु हैरत नकरना ले क्यूंकि खुदा तो सबसे खुदा को खुदा तो बस ये चाहता है कि दुनिया में उनके माल और और उलाद की बदालत उनको अजब में मुब्दिला करें अब अल्ला ताला जिन पर अजब ढ़ाना चाहते हैं ऐसे काफिरों के देश में सल्मानों का क्या काम है मेरा सवाल ये है मेरा सवाल ये है जब कुरान के हुकम को कुरान को इश्वरिय ग्यान इसलाम वारे मांते हैं पुरान को कलाम उल्ला मांते हैं और पुरान का ये हुकम है पुरान का ये आदेश है तो ऐसी पुरान वालों को इस गहर मुसलिमों को देश में क्या काम है कि उनको निकालने लगो तो उस वक्त भी ये काफिर के काफिर ही रहेंगे ये काफिर की काफिर हैं तो काफिर कुरान से ये आयात का हवाला दे रहा हूं इस प्रकार की आयते कुरान में बहुत जगा है अल्ला ने कुरान में ये हुक्म मुसल्मानों को दिया है कि काफिरों को और मुनाफिकों को कि उनके जनाजे में ना जाना उनके अवलाद पर रहम मत करना कहीं उनके बच्चों के रोने पीटने से तुम आक्रिशना हो जाओ मेरा सवाल संपूर्ण इसलाम जगत के मानने वालों से पिशेश कर भारते मुसल्मानों से है कि इस भारत को अपना होने का जो दावा कर रहे हैं तथा क्या इसी का नाम मानवता है जिस देश को वो अपना नहीं मानने है जिस देश के लिए जिस देश में रहने के लिए मुसल्मानों को अल्ला ने ये ताकित किया है हिंदु भी हाँ रहते हैं इन हिंदु के मर जाने पर उन हिंदु के जनाज़ा में जाने तक के लिए आल्ला ने मना किया है तो हैसे खटरनाग wrong को इस देश में रहने की क्या अनुमती है कून अनुमती इसलमान क्वाद खातरनाक नहीं है खतरनाक वो जित इसलम को फालो करते हैं ये और रखकम ही खतरनाक है और नहीं मानव समाज के अंदर में भेड़ भाव ड़िस्ड किया है एक एमानदार और बेऑमान कहके संबोधित किया है जिस देश में रिशी मुनियों ने अपने देश भासियों को बसुदही वकुटुमुकम का उबदेश दिया है, पूरे बसुदहा को अपना कुटुम माना है, इस देश में हमारे इस देश में किसी भी रिशी मुनियों ने हिंदो मुसलिम का उबदेश नहीं दिया, सिर्फ और सिर्फ मानव तक कही बाट पढ़ाया, मानव ही बताया है, हमें औरों को अपना मन माने इस तरीके से आपत, येकिन तो अगले कोही भी तो अपना मानना पढ़ेगा, पर यहां पुर्ण के अल्ला ने तो मसल्मानों को रोका है, हमारे साथ मिलने के लिए इसमें दोस्ती तक रखने के लिए अल्ला ने मना किया है, यहाँ पर आप देखेंगे कि हर जगा अल्ला ताला ने इस तरीके से मुसल्मानों को मना किया है कि काफिरों से दोस्ती न रखो या अयुहाल लजीन आमनू ला तत्तखिजिल काफिरीन अवलिया मिन दूनिल्मूमिन अतुरिदून अंताजलू अन्तज्वलू लिल्लाहि अल्यकुम सुल्तान मुवीन सुरह निसा आयत नमर 144 में आए इमान मालो मुमिनों को छोड़कर काफिरों को दोस्त न बनाओ काफिरों को सर्फ परस्त न बनाओ क्यूंकि तुम चाहते हो कि खुदा का सलही इल्जाम अपने उपर काहिम करो अपने सर ले लो कि बल इतने आए नहीं आगे और कहा है सुरह निसा आयत नमर 149 में अल्जीन यत्तखिदून अल्काफिरीन अल्या मिन दून मुमिनीन आयब तगून अल्याई आयब तगून इन लहुम लुदता वाइनन लुदता लिल्लह जमीरा जो लोग मूमिनों को छोड़ काफिरों को अपना सर परस्त बनाते हैं उनके पास इस्दत वाबरू की तलाश करते हैं इस्दत सारी बस खुदा की पास है इबल इतना नहीं आगे और कहा झूह पूरान आद नम्हे दूार उन्हां ऑर्न सुरू प्डूरान मूमिनी मूमिन को छोड़कर मुसल्मान को चोड़कर और । भी यिन नौक दो दोट्टे नि बनाओ दिल से और जुपान से अगर तुम दोस्ती रखते égalा अब इसके भाल भी कोई مسلمان ये कहे कि مسلمانों को इस देश में रहने के लिए जगा दी जाए तो ये सरासर अल्ला के हुकम के भी खिलाफ है तो जब अल्ला ने ये तीम प्रमार मैं दिया हूं कौरान से यहां इस प्रकार अल्ला ने मुसल्मानों को घेर मुसलिमों से दोस्ती तक रखने के लिए मना किया है और यहां तक कहा कि अगर तुम काफिरों से दोस्ती रखते हैं तो मैं अल्ला तुम से दोस्ती नहीं रखूंगा इसके बाद भी कोई मुसल्मान किसी काफिरों को दोस्त काफिरों से दोस्ती रखता है तो यहां जिस इसलाम के मानने वाले ने हमसे दोस्ती ना रखकर हमारे जनाजे में भी जाने के लिए अल्ला ने मना किया है मुसल्मान भारत बासी ही किसलिए हमदर्द बने उनके उन मुसल्मानों के भारत बासी ही क्यों हमदर्द बने उन मुसल्मानों के जिन मुसल्मानों को अल्ला ने मना किया है गैर मुसल्मों से दोस्ती तक रखने के लिए इसका जबाब किसके पास है मायबती के पास या किसी सेकुलर बादी नेता के पास मुलाइम के पास या पड़मुखर जी के पास ममता बनर जी के पास या यह यादों के तिगडी मुलाइम यादो, लालु यादो शर्द यादो इनके पास जबाब है इनका इधर मम्ता दिदी ये कह रही है कि कहीं मैं अगर जगा न मिले बंगाल प्रांथ उनको जगा देगी क्या मम्ता बंगाल प्रांथ मम्ता बनार जी के पैतिक संपत्ती है पहले से ही तो इन मंगला देशी घुसपेटियों को डाल करके उन्होंने पश्चिम मंगाल को अस्थिर किया हुआ है और फिर इन रहेंगे मुसलमानों को बंगाल में बसाने की बात वो कर रहे हैं ये भारत वर्ष के साथ भीमानी है भारत सरकार को चाहिए इसका संग्यान में लेते हुए उस पर कड़ी करवाई की जाए क्यूंकि मैं बताया के मुसलमानों की माननता क्या है मुसलमान इसलाम क्या है इसलाम को फॉलो करते हैं अल्ला के हुकम को मानते हैं और जहां पर इन सब बातों के लिए मुसल्मानों को ताकिद किया गया है तो ऐसे मुसल्मानों को भारत में क्यों बसाया जाए किसलिए बसाया जाए इसका जवाब किन के पास है इसका जवाब वोई सेकुलरबादी नेता दे सकते हैं इसका जवाब है किसी नेता के पास तो मैं सब का नाम लेकर कहीं बोलाओ किन के पास है जवाब वो लिया है जवाब इसलिए मैं निवेदन कर रहा हूँ कि पहला नंबर पे दोशी तो वो है किसी देश के अनुमती लिए विना उस देश में अनुप्रवेश करना ही एक खता है गुनागार है तो उस गुनाः को करने के लिए पहले उनको सदा दी जाए बसने बसाने की बात तो बाद में आईगी मैं निवेदन कर रहा हूँ जो भारत सरकार को इसको अपने संग्यान में लेते विए खुपिया विभाग ने जो सुचना दी है सुप्रेम कोर्ट में आपने हलफ नमा दायर किया है यह जवाब इन नेताओं को देना जरूरी नहीं है पहले इस देश की सुरक्छा आपके दा ही तुम्हे है मोदी से तो पहले से ही विरोध मुसलमान कर रहे है मोदी का विरोध पहले ही सही मुसलमानों के द्वारा हो रहा है और कॉंग्रेसी को तो कॉंग्रेस तो इसायों का है और सत्ता चुत होने से ही वो जैसे मशली को पानी से अलग किया जाए ठीक वही दर्शा इन कॉंग्रेसियों का है तो मैं निविदन करना हूँ भारत सरकार से कि भारत सरकार इसको अपने संग्यान में लेते हुए इस पर कड़ी करवाई करें कि अनुप्रवेशकारी को पहले, अनुप्रवेशकारियों को पहले सजा दी जाए कि बिना अनुमती के वो इस देश में क्यों उसे कैसे उसे उसके लिए पहले वो सजा लेने के लिए तयार रहे फिर उसके बाद सोचा जाएगा क्या करना चाहिए और भारत के मुसल्मान जो उन रहेंगे मुसल्मानों को भारत में शरण देने के लिए मानवता का दोहाई दे रहे हैं उन मानवता के पार्ट पढ़ाने वालों को मैं पूछना हूँ कि इसलाम में मानवता का पार्ट है क्या जिस अल्ला के नाम से तुम पशों के गले में छूरी चला रहे हो और उसी इसलाम के द्वारा मानवता का दुहाई देने लगे लज्जा भी नहीं है यहोगो यह बेशरम लोग हैं किया जिस अल्ला ने पशों के गले में छूरी चलाने का हुकम दे आदेश दे, वही अल्ला मानोता का पड़ पड़ाई है दूर भाग्ध है इस देश का इसलिए भारत सरकार को चाहिए कि पहले उन्हें सजा दी जाए कि जो अनुप्रवेश किया है जो बिना अनुमती के इस देश में घुस आए है उन्हें पहले सजा दी जाए फिर उसके बाद सोचा जाएगा भारते मुसल्मानों से मैं ये निवी दिन करूँगा कि जितने भी इसलामिक कंट्री इस देश में है पहले उन इसलामिक कंट्री से आप लोग बिन्ती करो कि रोएंगे आँ मुसल्मान क्यूंकि आपका कल्मा एक है आपका कुरान एक है आपका रोजा एक है आपका नमाज एक है आपका खज एक है आपका जगात एक है इसलाम एक है इसलाम क्यारकान एक है तो उन इसलामिक कंट्री वालों को तो चाहिए उन्हें शर्म देना इस भारत जैसे काफिर राष्ट में उन मुसल्मानों का क्या काम है इस पर भारत के बहुत संकाक वालों को भी सोचना और विचार करना चाहिए इस पर चिंतन करते विए इस भारत को सुरक्षित रखने के लिए भारत बर्ष को भारत कीता को कायम रखने के लिए निरिशी परमपरा को काईम रखने के लिए हिंदों को एक जूट होना है और हिंदू एक जूट हुए भी न हिंदों को एक जूट ताके भी न इस देश की रक्षा करना संबब नहीं है देश के लोग मुँ बाए खड़े हैं इस देश को निगलने के लिए विशेश करके आज इसी देश में रहने वाले लोग ही इस देश के लिए खत्रा बने हुए हैं चाहिव इसलाम के मानने वाले हों चाहिव परान और बाइविल के मानने वाले हों इसलिए मैं जिवेदन कर रहा हूँ विशेश कर भारत भासियों से कि इस समय नाजुक समय है प्रधान मंत्री को सयोग दीजे प्रधान मंत्री का सयोग देने से ही प्रधान मंत्री को सयोग देने से ही इस काम को किया जाना या करपाना संबब होगा सुप्रीम कोट को भी जो आपने संगिस्ट में दिया है लिफाफा बंद करके उस पर इस पश्टी करन दिया जाए और कुछ लोग कह रहे हैं कि सभी राजनिती पार्टियों को ये मीडिया वाले कह रहे हैं कल सुमीत अवस्ति को मैं सुन रहा था कि वो कह रहे हैं कि सभी राजनिती पार्टियों से मिल करके बैटे हूं राजनिती पार्टियों से जो लोग गुस्पैट किये हैं वो सभी राजनिती पार्टियों से मिल करके गुस्पैट किया पहला नमबर पे दोशी तो वो है कि वो इस देश के करनधारों से देश के संच जालन करताओं से बिना अनुमती लिये इस देश में प्रभेश क्यों किया। क्या इसराइल में जा करके कर सकते थे। इस देश को छोड़ सकते हैं इस पर हिंनों को एक जुटा दिखा कर इनका भी रोध करना चाहिए धरनवाद